ओम शांति। हमारा बाबा का पुराना चैनल जिस पर सेवा चलती थी वह डिलीट हो चुका है, इसलिए अब इस नए चैनल से सेवा प्रारंभ की है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम शांति।
ओम शांति। गुड मॉर्निंग। 28 जनवरी 2022। मीठे मीठे बाबा की मीठी मीठी मुरली का मीठा मीठा मनन हम सब फरिश्ते मिलकर बाप दादा के साथ करते हैं। बाबा दृष्टि दे रहे हैं और वरदानों से भरपूर कर रहे हैं। बाबा बोले, aaj ki murli से क्या शिक्षाएं ली? मीठे बाबा, आज आपने हमें बहुत प्यारी प्यारी शिक्षाएं दी। बाबा, आज आपने मीठे बच्चे में कहा कि एक ईश्वर से सच्ची मोहब्बत रखनी है। इस इंद्र की दरबार में सपूत बच्चों को ही लाना है, किसी कपूत को नहीं। संगम पर बाबा आकर हमें कितनी प्यारी प्यारी बातें बताते हैं। एक तो मुझ आत्मा को सिर्फ सच्ची सच्ची प्रीत एक शिव बाबा से रखनी है। जब एक से मोहब्बत होती है ना और एक की ही श्रीमत पर चलते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। एक के प्यार में डूब जाओ, और जब एक के प्यार में आत्मा डूबती है ना, तभी 21 जन्मों की लॉटरी निकलती है हमारी। अब संगम पर स्वयं परमात्मा शिव बाबा आकर कहते हैं हमें, बच्चे तुम मुझसे सच्ची सच्ची मोहब्बत करो। देखो भगवान स्वयं कह रहा है, खुद भगवान हमें कह रहा है कि बच्चे सच्ची सच्ची मोहब्बत एक भगवान ईश्वर से रखो। तो मैं आत्मा शिव बाबा की याद में कितनी रहती हूँ। मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा ना कोई। मेरी बुद्धि कहीं और तो नहीं भटकती अभी। मेरी बुद्धि में एक शिव बाबा ही है। सारा दिन मैं शिव बाबा की याद में हर कर्म करती हूँ। जब जिससे मोहब्बत हो जाती है ना, फिर कोई भी कर्म करते रहो, हाथ पैर कहीं भी चले, लेकिन बुद्धि उस जिससे मोहब्बत होती है ना उसकी तरफ जाती है। तो क्या मैं आत्मा सारा दिन मेरी बुद्धि की डोर उस परमात्मा शिव से बंधी हुई है? मेरा सच्चा सच्चा प्यार एक शिव बाबा से है। अगर मेरा सच्ची सच्ची मेरी मोहब्बत एक शिव बाबा से है तो मेरी बुद्धि कहीं इधर उधर भटकेगी नहीं। फिर बाबा ने एक चीज और कही आज कि जो ये इंद्र की दरबार है ना, इसमें सपूत बच्चों को लाना है, किसी कपूत को नहीं। जब हम मधुबन जाते हैं, जब बाबा आते हैं, इंद्र सभा कहते हैं उसे, जब बाबा आते हैं और उस सभा में हमें किसी भी पतित को नहीं ले जाना, नहीं तो अगर हम पतित को ले जाएंगे तो उसका पाप जो बोझ होगा वो हमारे सिर पर चलेगा। फिर बाबा ने बताया ना, इंद्र सभा में ऐसे ही कोई ले गई थी एक परी किसी इसको कपूत को, पवित्र अपवित्र आत्मा को, तो वहाँ क्या बन गए थे वो पत्थर के। तो एक दादी के अनुभव सुन रहा था अभी दो दिन पहले क्लास में, एक क्लास आई थी, तो उसमें दादी जब ब्रह्मा बाबा साक्षात्कार कराते थे और कैसे कैसे रास कराते थे, कैसे हर चीज़ उनको बनाते थे, भी ये ड्रेस पहनाओ और ये वहाँ संदेश लेके जाएंगी, तो वो बताते थे कि कैसे हमें जो दिखाते थे कि तुम्हें जो मिलेगी सजाएं भी कैसे मिलेंगी, कि हम अगर कोई गलती करता था तो पहाड़ पे ले जाते थे, तो पीछे चार यमदूत दिखते थे और वो यमदूत हमें धक्का मारते थे, हम पहाड़ के नीचे गिरते थे। तो ऐसे गिरना, बाबा कहता ना पांचवी मंजिल से गिरना, तो ऐसे गिरते थे। तो उस टाइम दादी के उस क्लास में बहुत एक्सपीरियंस दादी ने सुनाए। मनोहर दादी पूछती गई और दूसरी दादी जो है ना वो सुनाती गई कि ऐसे ऐसे हमारे साथ होता था, बाबा के साथ हम कैसे करते थे। उस समय हम योग इतना नहीं करते थे, लेकिन बाबा के साथ रहकर हम कितना खेल पाल करते थे, कितनी चीज़ें हमें बाबा सिखाते थे, तो वही योग था। तो आज भी बाबा ने यही कहा कि बच्चे किसी भी कपूत को नहीं ले जाना इंद्र सभा में, नहीं तो बहुत सजाएं मिलेंगी। फिर बाबा आज आपने प्रश्न में पूछा कि 21 जन्मों की लॉटरी निकालनी है ना, बाबा ने कहा 21 जन्मों की बड़े ते बड़ी लॉटरी लेने के लिए कौन सा पुरुषार्थ करते चलो। अगर मुझे अपनी बड़ी से बड़ी लॉटरी निकलवानी है कि मैं 21 जन्म सतयुग और त्रेता में आऊं, तो उसके लिए मुझे अभी क्या करना है। लॉटरी खरीदनी पड़ेगी ना, खरीदूंगा तभी तो निकलेगी। अब कोई कहे लॉटरी निकले, भाई लॉटरी निकलेगी निकलेगी, भाई लॉटरी खरीदी है, कह रहा लॉटरी तो खरीदी नहीं, अब खरीदी नहीं है तो निकलेगी कैसे। तो यहाँ भी क्या करना है, पहले जब हम बाबा की पूरी पूरी श्रीमत पर चलेंगे, तो बाबा ने कहा कि आज लॉटरी निकलने का पुरुषार्थ क्या है कि एक पारलौकिक साजन को याद करने और उसकी श्रीमत पर चलने पर पूरा पुरुषार्थ करो। कि बस अगर 21 जन्मों की लॉटरी निकलवानी है अपनी, तो एक शिव बाबा को साजन बनाकर उसकी याद में रहो। और जो साजन, दुनिया में भी कहते हैं ना पति भगवान है, ईश्वर है, जो पति कहे उसके ऊपर करते जाओ काम। तो यहाँ भी मेरा साजन कौन? शिव बाबा। मैं साजन के साथ रहकर, उनकी याद में रहकर उनकी पूरी पूरी श्रीमत पर चलूं। यही पुरुषार्थ करना जिससे मुझे 21 जन्मों की जो है ना मेरी लॉटरी निकल जाएगी। बाबा ने कहा यदि किसी के नाम रूप में बुद्धि लटकी हुई हो ना, तो वहां से बुद्धि योग निकालते जाओ। बाबा वार्निंग दे रहे हैं, अगर अभी भी कहीं बुद्धि अटकी हुई है ना, तो वहां से बुद्धि निकाल लो, नहीं तो फिर 21 जन्मों की लॉटरी नहीं मिलेगी।
क्योंकि जब साजन बनाया तो मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा ना कोई, फिर कहीं बुद्धि ना जाए। बाबा ने कहा जब रात में भी जब फुर्सत मिलती है ना तो बाप को बड़े प्यार से याद करना है। रात का मीन्स कि दो बजे से ही उठ जाओ, अमृत वेला दो बजे शुरू हो जाता है, तो दो बजे से उठ के बाबा को कितना याद कर सकते हो आप, जितना याद कर सकते हो उतना बाबा की श्रीमत पर चलेंगे, फिर दैवी गुण भी धारण करेंगे, तो फिर हमारी क्या होगी, इक्कीस जन्मों की लॉटरी निकलेगी। कितना अच्छे से बाबा ने हमें क्लियर कर दिया कि इक्कीस जन्मों की लॉटरी लेनी है तो उसके लिए बस ये दो काम करो कि एक तो अपने साजन को याद करो और जो साजन की श्रीमत है उस पर पूरा चलो, और रात को भी जागकर बुद्धि का योग एक बाबा से लगा के रखो और दैवी गुण धारण करो, तो इक्कीस जन्मों की लॉटरी निकलेगी। फिर बाबा ने आज गीत चलाया, ना वह हमसे जुदा होंगे ना हमें बाबा से जुदा होना है। अब हमें बाबा से जुदा नहीं होना, क्योंकि मेरा तो एक शिव बाबा, मेरा साजन शिव बाबा, बस मुझे अब जुदा नहीं होना, मुझे तो साथ ही जाना है और बाबा मुझे अपने साथ ही लेके जाएंगे, हैं, और मुझे बड़े प्यार से जाना है, पूरा पावन बन के जाना है। बाबा ने कहा अब यहाँ तो दुख ही दुख है, अब इन दुखों से छुड़ाने के लिए तो बाबा आते हैं, क्योंकि बाबा कहते हैं बच्चों को समझाया गया कि कृष्ण यहाँ नहीं आ सकता। कृष्ण, बाबा ने कहा जो कृष्ण है ना वो इस पुरी में, दुख की पुरी में क्यों आएगा? दुख होता है कंसपुरी में और सुख है कृष्णपुरी में। तो जो कृष्ण है वो तो अपने सुख धाम में ही आएगा ना, सतयुग में ही आएगा ना, उसका यहाँ कोई रोल नहीं। बाबा ने कहा, बाबा ने कहा हम अभी दैवी गुण धारण करने वाले बने हैं। बाबा ने कहा अगर आसुरी गुण रखते रहेंगे ना तो दैवी संप्रदाय में अच्छा पद नहीं पाएंगे। अब मैं आत्मा चेक करूं कि मुझ में सारे अभी दैवी गुण हैं, कोई आसुरी गुण तो नहीं है। अगर मेरे में अभी भी कोई आसुरी गुण है तो फिर मैं स्वर्ग में आ नहीं पाऊंगा, पद नहीं मिलेगा मुझे। फिर पद, बाबा ने कहा अभी पद नहीं मिला ना तो कल्प कल्पांतर नहीं मिलेगा, फिर अगर इस समय नहीं मिलेगा तो पूरे कल्प में फिर अगली बार भी नहीं मिलेगा। तो मुझे अपना घाटा नहीं करना है। बाबा कहता बड़ा घाटा हो जाएगा और मुझे अपना घाटा नहीं करना। बाबा ने कहा ये जो घाटा और फायदा ना ये इसी जन्म में, अगर मैं इस जन्म में संगम पर बाबा की याद में रहकर पुरुषार्थ करूंगा तो मुझे इक्कीस जन्मों की बादशाही मिलेगी। अगर दैवी गुण नहीं धारण करूंगा तो फिर मेरा बहुत बड़ा घाटा हो जाएगा। तो मैं आत्मा अपने आप को चेक करूं कि मुझे कोई भी बुरा काम नहीं किया। बुरा काम कौन करते हैं? असुर करते हैं। और मैं कौन बनने वाला हूं? देवता। तो मुझे तो बाबा की पूरी पूरी श्रीमत पर चलना है। बाबा कहता है पता चल जाता है सामने जब आता है ना कि इसमें कोई विकार तो नहीं है या कोई बुरा कर्म करने वाला तो नहीं है, झट मालूम पड़ जाता है। बाबा से प्यार तो पूरा चाहिए ना। बाबा कहते हैं प्यार चाहिए तो पूरा चाहिए। ईश्वर से प्यार नहीं होया तो समझो असुरों से प्यार है। अब मैं आत्मा चेक करूं कि मुझे ईश्वर से प्यार है या असुरों से है।
बाबा ने कहा तुम तो अब प्रतिज्ञा करते हो हम एक तुमसे ही मोहब्बत रखेंगे, फिर कोई से मोहब्बत रखी तो जैसे असुरों से रखी। बाबा कितना कड़ा शब्द बाबा कहता है कि बच्चे बस एक से ही मोहब्बत रखनी है, अगर कहीं और दिल लगाया तो समझो असुर बन गए और असुरों से मोहब्बत कर ली तुमने। फिर बाबा ने कहा कि मैं पतित दुनिया में आता हूं, पतित शरीर लेता हूं, उसमें आकर ही तुम्हें क्या करता हूं, फिर तुम्हें सारे राज बताता हूं। बाबा ने कहा ये पूरे चौरासी जन्म लेते हैं, जो ब्रह्मा बाबा पूरे चौरासी जन्म लेते हैं अपनी डिनास्टी सहित। पतितों को पावन बनाने वाला वह है कौन? शिव बाबा। कृष्ण कैसे पतितों को पावन बनाएगा? कृष्ण उस नाम रूप से एक ही बार आएगा, जो सतयुग में कृष्ण एक ही बार उस नाम रूप में आएगा। तो बाबा ने कहा उनका वह चित्र फिर पांच हजार वर्ष बाद मिलेगा। अब हर एक जन्म में हर एक का क्या होता है, चेहरा चेंज हो जाता है। तो बाबा ने कहा कि हर एक बारी जो भी पांच हजार वर्ष में अगर जिसके चौरासी जन्म है तो वो हर बार अपना जो है आत्मा वही है, लेकिन चेहरा अलग होगा। बाबा ने कहा गुरु नानक का भी चित्र जो एक्यूरेट चित्र था ना, जो पांच हजार वर्ष पहले था, वो पांच हजार वर्ष बाद वही एक्यूरेट चित्र आएगा। अब हमें क्या करना है? हमें तो बाबा ने कहा ये बातें तुम ही जानते हो, ऐसे बाप के साथ योग बड़ा अच्छा चाहिए। और योग भी कैसा चाहिए? बाबा ने कहा अव्यभिचारी योग चाहिए। कोई के नाम रूप से प्रीत लगी तो व्यभिचारी हो गए। अब मुझे एक की करनी है, एक अव्यभिचारी शिव बाबा को याद करना। अगर और को याद किया तो बाबा ने कहा व्यभिचारी हो जाएगी। बाबा ने कहा शिव बाबा की जब भक्ति शुरू होती है तो पहले पहले उनको अव्यभिचारी भक्ति कही जाती है, शिव को ही पूछते हैं। फिर क्या कहते हैं बाबा ने कहा फिर क्या होता है, अभी फिर एक शिव बाबा की ही याद रहनी चाहिए। तो मैं आत्मा अपने को चेक करूं कि मेरी बुद्धि में एक शिव बाबा है। बाबा ने कहा बाबा कहते हैं ऐसा ना हो कि अंत में तुम्हारा बुद्धि योग अव्यभिचारी की जगह व्यभिचारी हो जाए। किसी के नाम रूप में नहीं फंसना। आज बाबा बार बार कह रहे हैं कि बच्चे अब सिर्फ एक बाबा को ही याद करना है, किसी मित्र संबंधी वगैरह को याद नहीं करना। वह तो बड़ी सहज रीति से कहते हैं कि अगर चार युग हैं तो चार संगम हो गए, तो चार ही अवतार होने चाहिए, फिर चौबीस अवतार क्यों के? बाबा ने बड़ा सहज रीति से लिखवाया कि परम पिता परमात्मा से आपका क्या संबंध है। परम पिता कहते हो तो जरूर दो बाप है ना। अब शिव बाबा भगवान को परम पिता परमात्मा कहते हो तो कहते हैं बाबा के दो बाप है ना, एक शरीर का पिता और एक आत्माओं का पिता। बाबा ने कहा प्रदर्शनी में सब समझाते बहुत हैं, परंतु इतना कोई समझते नहीं है। बाबा ने आज का निश्चय भी नहीं है। मतलब जो बच्चे आ गए हैं, जो योग करते हैं, जो क्लास करते हैं, उनको भी निश्चय नहीं है कि भगवान मेरे पिता हैं। बाबा ने कहा जब निश्चय हो जाए ना तब बेड़ा पार होगा। निश्चय नहीं करते कि हमारा पिता है।
और उनकी मत पर चलना चाहिए, हमें पिता की मत पर चलना चाहिए। हमने कहा पहले तो माँ बाप का मुखड़ा देखना चाहिए, परंतु निश्चय नहीं है, माया बड़ी प्रॉब्लम है। मतलब कई बच्चे तो आ गए, बाबा के बन गए, बाबा की मुरली सुन रहे हैं, लेकिन निश्चय नहीं है। तो निश्चय जिसको होगा उसकी विजय होगी। तो मैं आत्मा बाबा पर कितना निश्चय रखती हूँ कि स्वयं भगवान मुझे पढ़ाने आया है। बाबा ने कहा एम ऑब्जेक्ट तो क्लियर है, जो चाहे पुरुषार्थ कर लो, विजय माला में पिरो कर दिखाओ। अब विजय माला में पिरो कर दिखाओ। बाबा ने कहा 8 की भी माला है और 108 की भी माला और 16,108 की माला है। अब तुम कौन सी माला में आना चाहते हो, कैसा पुरुषार्थ कर रहे हो, ये अपने आप देखो। बाबा ने कहा जो वाइसलेस वर्ल्ड के राजा रानी थोड़े होते हैं, पीछे बहुत हो जाते हैं। बाबा ने कहा यहाँ भारत के सबसे जास्ती होंगे, कितने गांव हैं, कितने राजा रानी हैं, फिर उन्हों के कितने प्रिंस प्रिंसेस, कितने ढेर हो जाएंगे, बड़ी लंबी लिस्ट निकल जाएगी। अब शुरू में शुरू में सतयुग में मुझे 8 की माला में आना है या 108 की माला में आना है या 16,108 की माला में आना। बाबा ने कहा महाराजा राजा फिर उनके कुटुंब वाले डायरेक्टरी में भी नाम डाल देते हैं बहुत। बाबा ने कहा वहां तो एक एक बच्चा होता है, सतयुग में क्या होता है, वहां तो एक एक बच्चा होता है, और यहाँ कितने ढेर होते हैं। बाबा ने कहा वहां तो बड़ा लंबा चौड़ा हिसाब किताब है। फिर भी बाबा क्या कहते हैं, बेहद के बाप को याद करो जिससे वर्षा पाना। बाबा ने कहा गृहस्थ व्यवहार में भी रहना है, यह भी यह है पवित्र प्रवृत्ति मार्ग। कोई मनुष्य ईश्वर को ना जानने के कारण स्वयं कोई ईश्वर समझ बैठे हैं। अब जब भगवान को नहीं जानते तो क्या कहते हैं कि कई ईश्वर अपने आप को, मनुष्य अपने आप को ईश्वर समझ, जन्म मरण में आते रहते हैं, अकाल मृत्यु भी होती रहती है और ईश्वर भी कहलाते रहते हैं, क्योंकि शिव बाबा ईश्वर जन्म मरण में नहीं आते। और यहाँ क्या करते हैं, ईश्वर भी कहते हैं और फिर जन्म मरण में आते हैं। बाबा फिर क्या कहते हैं, बाबा कहते हैं तुम जानते हो देवताएं कभी अकाले नहीं मरते हैं, जब टाइम पूरा होता है तब साक्षात्कार होता है। अब पुराना शरीर छोड़ नया लेंगे। तो अब बाबा सारा क्लियर कर रहे हैं। बाबा ने कहा माया तूफान बहुत लाती है, हनुमान मिसल पक्का बनना है। बाबा कह रहे हैं हनुमान मिसल पक्का बनना है, जो माया रावण हिला ना सके। बाबा ने कहा आदि देव को महावीर हनुमान भी कहते हैं ना, तो अब हनुमान बनना है। तो हनुमान कैसे होगा पक्का? तो मैं आत्मा अपने आप को चेक करूं, मैं हनुमान बनी हूं, मुझे कोई माया हिलाती तो नहीं है, मैं पूरा पूरा एक शिव बाबा की याद में रहता हूं। बाबा ने कहा बच्चों में भी कोई मारती है, बात प्रैक्टिकल में यहाँ की है। बाबा ने कहा वो तो वैसे गायन है, लेकिन जो प्रैक्टिकल की बात है यहाँ की है। इस यज्ञ में इस समय कौन संगम पर बाबा के जो महारथी बच्चे हैं। बाबा ने कहा जिनको ज्ञान की मालिश नहीं होती है ना, वह जैसे मुरझाए हुए दिखाई देते हैं।
तो जो ज्ञान की मालिश नहीं करेंगे, जो बुद्धि में अपनी ज्ञान रूपी ज्ञान को नहीं धारण करेंगे, तो वो मुरझाए रहेंगे। बाबा ने कहा जो ये ज्ञान की मालिश से ही तो क्या हुआ है, लक्ष्मी नारायण को देखो कितने रमणीक हैं। लक्ष्मी नारायण ने कितना पुरुषार्थ किया, कितनी ज्ञान की मालिश करी, अपने अंदर ज्ञान धारण किया, तो आज कितने रमणीक दिखाई देते हैं। तो फिर आज बाबा ने कहा कि बच्चे अब किसी भी देहधारी के नाम रूप को याद नहीं करना है, एक बाबा की अव्यभिचारी याद में रहने का पुरुषार्थ करना है। आज फिर बाबा ने वरदान दिया, विश्व परिवर्तक भव। आप कैसे बनेंगे विश्व परिवर्तक? बाबा ने कहा अपनी शक्तिशाली मनसा शक्ति व शुभ भावना द्वारा बेहद सेवा करने वाले विश्व परिवर्तक भव। अब मैं आत्मा विश्व परिवर्तक कब बनूंगी? जब मैं मनसा वाचा कर्मना, मेरी वृत्ति कृति दृष्टि सब शुभ होगी। हर आत्मा के प्रति सारा दिन शुभ भावना हो, शुभ कामना हो, हर आत्मा के प्रति। बस मैं विश्व परिवर्तक की सूक्ष्म शक्तिशाली स्थिति वाली आत्मा हूं। बस मैं आत्मा अपने हर संकल्प को, मुझे अब मनसा सेवा, क्योंकि अब दीदी कह रहे थे कि अब देखो ऐसा माहौल है कि हम कहीं प्रदर्शनी नहीं लगा सकते, कहीं मेले नहीं लगा सकते, लेकिन मनसा सेवा तो कर सकते हैं। तो रोज़ एक दो घंटे बैठ के मनसा सेवा करनी चाहिए। तो उस मनसा सेवा में यही बाबा ने कहा जो विश्व परिवर्तन होगा, हम हर आत्मा के प्रति शुभ भावना शुभ कामना रखें। तो बाबा ने कहा तो सिर्फ स्वयं के प्रति नहीं भावुक होना, लेकिन औरों को भी शुभ भावना शुभ कामना देनी है। तो जितना हम दूसरों को शुभ भावना शुभकामना देंगे तो बेहद की सेवा होगी। बाबा ने कहा विश्व प्रति सेवा बैलेंस वाली आत्माएं कर सकती हैं। बैलेंस बना के रखना हर कि मुझे रोज एक दो घंटे विश्व के लिए भी टाइम निकाल के विश्व की भी सेवा करनी। तो बाबा ने कहा तो भावना और ज्ञान, स्नेह और योग के बैलेंस द्वारा विश्व परिवर्तक बनो। तो मुझे स्नेह भी देना है, योग भी करना है, ज्ञान भी देना है, सबका बैलेंस हो तभी हम विश्व परिवर्तक बने। फिर आज बाबा ने स्लोगन में कहा बुद्धि रूपी हाथ बाप दादा के हाथ में दे दो तो परीक्षा रूपी सागर में हिलेंगे नहीं। अब सारा दिन मेरी बुद्धि एक शिव बाबा के पास हो, सारा कर्म करते हुए भी बुद्धि का योग बाबा से लगा रहे। जब मेरा बुद्धि का योग बाबा से लगा रहेगा ना, कैसी भी परीक्षाएं हो, कैसी भी परिस्थिति हो, तो उसमें हम हिलेंगे नहीं, पार हो जाएंगे। कितना भी बड़े से बड़े परिस्थिति आएगी तो हम उसमें जरूर पार हो जाएंगे, पास हो जाएंगे। फिर आज बाबा ने लवलीन स्थिति का अनुभव कराया। बाबा ने कहा जब मन की, जब मन ही बाप का है तो फिर मन कैसे लगे? जब मन है ही बाप का तो फिर लगाने की क्या जरूरत है?
बाबा ने कहा प्यार कैसे करो, यह प्रश्न ही नहीं उठता, क्योंकि जब मन हमारा बाबा का है तो फिर तो कोई प्रश्न ही नहीं है प्यार कैसे करो, योग नहीं लगता कुछ। बाबा ने कहा ऐसा हो ही नहीं सकता। तो फिर क्योंकि सदा लवलीन है, जब प्रश्न ही नहीं उठ सकता क्योंकि सदा लवलीन है, बाबा के प्यार में लवलीन है, तो प्यार स्वरूप मास्टर प्यार के सागर बन गए। तो प्यार करना नहीं पड़ता, प्यार का स्वरूप हो गए। जितना जितना ज्ञान सूर्य की किरणें व प्रकाश बढ़ता है उतना ही ज्यादा प्यार की लहरें उछलती हैं। जब किसी से ज्यादा प्यार होता है ना तो उतना ज्यादा उछलता था। ऐसे जितना भी शिव बाबा से ज्यादा प्यार होगा ना उतना उछलेगा कि बार बार दिल करेगा कि बाबा को याद करने के लिए बैठ जाओ। अच्छा, अब हम सब फरिश्ते उड़ चले विश्व ग्लोब पर। बाप दादा की किरणें मुझ पर आ रही हैं और मुझसे विश्व की 800 करोड़ आत्माओं पर, प्रकृति के पांचों तत्वों पर, नौ ग्रहों पर, पशु पक्षी जीव जंतु पेड़ पौधे सब पर, सबके प्रति शुभ भावना शुभकामना जा रही है। बाबा की शक्तिशाली किरणें जा रही हैं और सब आत्माएं सतो प्रधान होती जा रही हैं। और मैं फरिश्ता बाप दादा के साथ सारे विश्व का चक्कर लगाते हुए सूक्ष्म वतन में बाबा से दृष्टि लेते हुए वरदानों से भरपूर होकर वापस इस देह रूपी मंदिर में आ गई हूँ। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।